हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल Puzzlemania With Ankur में। जैसा कि आज हो गई है 26 जून और आज से लगभग दो महीने बाद 28 अगस्त से IBPS clerk pre exam start हो जाएगा। 21 अगस्त में IBPS RRB pre exam ख़त्म होगा और उसके जस्ट छः दिन बाद IBPS clerk pre exam start हो जाएगा। अब बहुत सारे स्टूडेंट्स के कमेंट आ रहे हैं कि सर आरआरबी का जो notification है वो एग्ज़ाम के लगभग दो महीने पहले हमें देखने को मिल गया था, तो अब IBPS Clerk का notification हमें कब तक देखने को मिल सकता है? तो IBPS Clerk के जो notification का इंतज़ार है ये भी अब बहुत जल्द ख़त्म होगा और एक्सपेक्टेड है कि नेक्स्ट वीक में आपको IBPS Clerk का notification भी देखने को मिल सकता है। और एक चीज़ और आपको ध्यान में रखनी है कि अभी सभी स्टूडेंट्स का फोकस आरआरबी के एग्ज़ाम पर है और आपको पता है कि आरआरबी प्री एग्ज़ाम में इंग्लिश नहीं आनी है, तो ऐसा भी नहीं करना है कि आरआरबी की तैयारी के दौरान आप इंग्लिश पर बिल्कुल ही फोकस ना करें या प्रैक्टिस ना करें, क्योंकि आरआरबी पीओ और क्लर्क एग्ज़ाम के साथ-साथ आपको IBPS Clerk के एग्ज़ाम को भी लेकर चलना है। इसलिए एक हफ्ते में कम से कम दो IBPS Clerk pre mock test आपको ज़रूर लगाने हैं। इंग्लिश के लिए ज़्यादा कुछ मत कीजिए, लेकिन हर दिन आपको रीडिंग और थोड़ी बहुत प्रैक्टिस आपको करते रहना है। बाकी जिन्होंने आरआरबी का फॉर्म अप्लाई कर दिया है तो आप कमेंट में ज़रूर बताएं कि आपने आरआरबी पीओ और क्लर्क का फॉर्म किस स्टेट से अप्लाई किया है। बाकी मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए धन्यवाद।